हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों बात करेंगे b.Ed फर्स्ट ईयर के आपके सब्जेक्ट अधिगम का मनोविज्ञान एवं विकास, psychology of learning and development के एक कॉन्सेप्ट ऑफ लर्निंग यानी कि अधिगम की अवधारणा के बारे में जानेंगे इस वीडियो में कि अधिगम का अर्थ क्या होता है, परिभाषा, विशेषताएं, प्रकार, सब कुछ आपको एक ही वीडियो में मिलेगा। दोस्तों most and most and most important question है अवध यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करेंगे और सबसे पहले देखते हैं प्रस्तावना, इंट्रोडक्शन जानते हैं कि वास्तव में अधिगम होता क्या है। तो देखिए आसान से भाषा में अधिगम को हम कहते हैं सीखना। और सीखना क्या है? सीखना एक निरंतर और चलने वाली एक सार्वभौमिक और मानसिक प्रक्रिया है जो जन्म से लेकर मृत्यु उपरांत तक चलती रहती है। ठीक है, सीखने को हम अधिगम कहते हैं। और सीखने की गति, परिस्थिति, आवश्यकता परिवर्तित होती रहती है, परंतु इसकी स्थिति में कभी विरामावस्था, मतलब कोई ऐसा अवस्था नहीं आएगा जब आप नहीं सीख सकते। सीखना जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली एक प्रक्रिया होती है। ठीक है, मनुष्य को सीखने या अधिगम के लिए विशेष परिस्थिति की आवश्यकता नहीं होती। व्यक्ति कहीं भी सीख सकता है, किसी समय सीख सकता है, किसी इंसान से सीख सकता है और किसी से भी सीख सकता है। यह न केवल शिक्षा संस्थान बल्कि परिवार, संस्कृति, मंत्रिमंडल, पड़ोसी, राह चलते, सिनेमा, हर एक, कोई ज़रूरी नहीं है कि सीखना आपको स्कूल में ही है, नहीं, आप कहीं भी सीख सकते हैं। ठीक है, देखिए अब जो सीखना जो है अधिगम, वो मानव जीवन में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। क्यों? क्योंकि अधिगम की प्रक्रिया से प्रभावित रहता है। सीखना जीवन की सफलता का आधार होता है। हम सीखेंगे तभी अपने जीवन में सफल हो पाएंगे। तो ये हो गई प्रस्तावना के बारे में कि आप सीखना के बारे में क्या जानते हैं। आपका टॉपिक स्टार्ट होता है यहाँ से कि अधिगम का अर्थ क्या होता है। देखिए आसान से शब्दों में हम अधिगम को कहते हैं कि learning is the return to change in behaviour. सामान्य अर्थों में सीखने को कहा जाता है कि व्यवहार में परिवर्तन, आपके व्यवहार में परिवर्तन को ही सीखना कहा जाता है। लेकिन आपसे अगर सवाल ये है, एक थोड़ी समस्या ये है कि सभी स्तरों पे व्यवहार में हुए परिवर्तन को सीखना नहीं कहा जा सकता। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कोई इंसान थका हुआ है या फिर बीमार है या फिर वो बंदा मैच्योर हो गया, तो उसके व्यवहार में परिवर्तन हो जाता है। तो क्या इस चीज़ को भी सीखना कहेंगे? जी जी हाँ, नहीं। सीखना व्यवहार में परिवर्तन होता है, लेकिन व्यवहार में वह परिवर्तन परिवर्तन जो कि आपके अभ्यास और आपके एक्सपीरियंस, आपकी अभ्यास या अनुभूति यानी प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस के फलस्वरूप होता है, उसी व्यवहार के परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? सीखना कहते हैं, यानी कि अधिगम कहते हैं। प्रायः इसी तरह परिवर्तन का उद्देश्य व्यक्ति को किसी दिए हुए वातावरण समायोजन करने में मदद करे, वातावरण के अनुरूप खुद को ढालने में मदद करे। अब हम कह सकते हैं कि अधिगम का अर्थ क्या होता है। अधिगम का अर्थ होता है व्यवहार में वैसे परिवर्तन को कहा जाता है अधिगम जो अभ्यास या अनुभूति के फलस्वरूप होता है तथा जिसका उद्देश्य व्यक्ति के समाय व्यक्ति को समायोजन करने में मदद होता है।
तो लर्निंग को क्या कहेंगे? Learning return to change in behaviour as a function of a practice और experience with the view to make adjustment in the environment. यानी कि अधिगम क्या है? अधिगम व्यवहार में परिवर्तन है जो अभ्यास और अनुभूति के फलस्वरूप आए तथा जिसका उद्देश्य हो व्यक्ति को समायोजन करने में। ठीक है, तो ये हो गया एक्चुअल अधिगम का अर्थ। अब आइए अब आइए हम बात करेंगे कुछ प्रमुख मनोवैज्ञानिकों द्वारा अधिगम की परिभाषा क्या दी गई। तो learning is the process of a progressive behaviour adaptation. Progressive behaviour adaptation मतलब उत्तरोत्तर समाजस की प्रक्रिया। आपका एक ऐसा बिहेवियर एडाप्शन जो आपको हमेशा प्रोग्रेसिव, आपको आगे की तरफ ले जाए, आपको और बेहतर बनाता हो। तो अधिगम क्या है? सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर समाजस की प्रक्रिया है। Learning is a process of progressive behaviour adaptation, right. अधिगम की परिभाषा क्रो एंड क्रो के अनुसार, क्रो एंड क्रो ने बहुत अच्छा दिया था। सीखना ज्ञान, सीखना आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन है। Learning is acquisition of habit, knowledge and attitudes. मतलब सीखना क्या है? आपने अच्छी आदत ग्रहण कर ली, आपने ज्ञान ग्रहण कर लिया, आपका एटीट्यूड आ गया, तो ये हो गया सीखना। एटीट्यूड मतलब पॉजिटिव एटीट्यूड, ये ठीक है। तो learning is the acquisition of habit, knowledge and attitudes, right. Crow and sorry Cronbach के अनुसार अधिगम क्या है? अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन द्वारा युक्त होता है। ठीक है, learning is shown by change in behaviour as a result of experiences. ठीक है, तो ये हो गई क्रॉनबैक के अनुसार अधिगम की परिभाषा। अब वीडियो को ख़त्म करेंगे, थोड़े से और पॉइंट देख लेते हैं। इन सारे परिभाषा के बाद आप स्वयं बता सकते हैं कि एक अधिगम की प्रकृति और विशेषता क्या होती है। देखिए, अधिगम ये है, इसकी एक विशेषता और प्रकृति ये है कि सीखना संपूर्ण जीवन चलता रहता है। इंसान जन्म से लेकर मृत्यु तक भी सीखता रहता है। सीखना क्या है? परिवर्तन है, आपके व्यवहार में परिवर्तन है। सीखना सार्वभौमिक है। सीखने का गुण केवल मनुष्य में नहीं पाया जाता, वह तो संसार के जीवधारी जीव जंतु सब में पाया जाता है। इसीलिए सीखना क्या है? सार्वभौमिक है। सीखना समायोजन है, एडजस्टमेंट भी है। सीखने से आपके व्यवहार में परिवर्तन होता है और आप वातावरण के अनुसार खुद की परिस्थिति को डालते हैं। तो गेट्स एवं अन्य के अनुसार सीखने का संबंध स्थिति के क्रमिक परिचय से है। ठीक है, सीखना विकास है, ऑब्वियसली बात है, जब आप इंसान सीखता है तो एक इंसान के अंदर ग्रोथ होता है। सीखना नए कार्य करना है, ठीक है, जैसे जैसे इंसान सीखता है एक नए कार्य करने की क्षमता आती है। सीखना अनुभवों का संगठन है, थोड़े थोड़े अनुभव इकट्ठा होते हैं, संगठित होते हैं, तो हमें एक नया व्यवहार सीखने को मिलता है। सीखना उद्देश्यपूर्ण होता है, हम किसी उद्देश्य के लिए सीखते हैं। सीखना विवेकपूर्ण होता है, विवेकपूर्ण का मतलब इसका रिलेशन बुद्धि से भी है, आपके विवेक से भी है। जो इंसान जितना बुद्धिमान होगा वो व्यक्ति चीज़ों को उतनी जल्दी से सीख सकता है, या फिर जिस चीज़ में बच्चों का इंटरेस्ट होगा, आपका जिस काम में दिमाग मन लगता हो, आप उन चीज़ों को जल्दी सीख सकते हैं। तो ये हो गई दोस्तों हमारी अधिगम की विशेषताएँ और अधिगम की प्रकृति। ठीक है, अब हम इस वीडियो को ख़त्म करते हैं लास्ट पॉइंट देख के। उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ। अधिगम के प्रकार के बारे में हम बात करेंगे। अधिगम का प्रकार मतलब देखिए, शिक्षा के आधार पर, शैक्षिक आधार पर अधिगम को सीखने को तीन प्रकार से बांटा गया।
पहला है संज्ञानात्मक अधिगम, ठीक है, दूसरा है भावात्मक अधिगम, तीसरा है क्रियात्मक अधिगम यानी कि मोटर लर्निंग, अफेक्टिव लर्निंग और कॉग्निटिव लर्निंग। अब देखिए, पहला संज्ञानात्मक अधिगम का मतलब, संज्ञानात्मक अधिगम का संबंध शिक्षार्थी द्वारा विभिन्न तत्वों को ज्ञान, सूचना एवं अन्य बौद्धिक कौशलों के अर्जन से होता है। इसके अंतर्गत ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, ये सारी चीज़ें आती हैं। आत्मक अधिगम यानी कि अफेक्टिव लर्निंग। अब इसके भावात्मक अधिगम का संबंध व्यक्ति के दृष्टिकोण, मूल भाव तथा श्रमिकों द्वारा सीखने से होता है। इसके अंतर्गत आग्रहण, प्रतिक्रिया, अनुमोदन, संगठन एवं स्वाभाविकरण आते हैं। ये हो गया भावात्मक अधिगम। और क्रियात्मक अधिगम मतलब आपके वर्किंग से रिलेटेड है, मोटर लर्निंग। क्रियात्मक अधिगम से तात्पर्य भौतिक तथा गामिक नियंत्रण के द्वारा विभिन्न कौशलों को सीखना है, विभिन्न स्किल्स को सीखना है। इसके अंतर्गत प्रतिकरण, मनोमित, निर्देशित प्रतिक्रिया, कार्य कौशल, जटिल एवं व्यवहार इत्यादि आते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों कि शिक्षा के आधार पर अधिगम को तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला संज्ञानात्मक जो कि आपके ज्ञान, कौशल, बुद्धि से रिलेटेड है। तीसरा आपके भावात्मक जो आपके भाव से संबंधित है, और तीसरा क्रियात्मक जो आपके क्रिया, प्रतिक्रिया, अनुक्रिया इससे संबंधित है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। इस वीडियो में हमने हमने अधिगम की प्रस्तावना देखी, अधिगम का अर्थ, परिभाषा जाना, उसकी विशेषताएं, उसकी प्रकृति और उसके प्रकार देखा सीखने के आधार पर। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और बहुत ही आसान शब्दों में मैंने समझाने की कोशिश करी है। अब आपको ये करना है कि आपके बुक्स में जो नोट्स हैं, आपकी सीरीज में जो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, आप उसको एक बार देखिए कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आएगी। दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में अपनी राय जरूर दें, वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं अपने वीडियोज़ को और इम्प्रूव करूँ और और बेहतर बना सकूँ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल से आप जुड़े नहीं हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, चैनल से जुड़िए और अपने अन्य दोस्तों तक शेयर करिए। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा जहां पे अवध विश्वविद्यालय के b.Ed फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट एक साथ पढ़ते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा उस दिए गए लिंक से क्लिक करके Telegram group से ज्वाइन हो, ताकि हम एक टीम बना के एक साथ पढ़ सकें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।